एबीपी न्यूज पर गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई के interview के बाद BJP ने आप सरकार से पूछा ये सवाल, जाने क्या कहा। नमस्कार, मैं भारती कपासिया, स्वागत है आप सभी का N27 News में। आपको बता दें, गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई ने जेल से एबीपी न्यूज को दिए interview में sidhu moosewala की हत्या से लेकर सलमान खान को धमकी देने के मामले में कई चौंकाने वाले खुलासे किए हैं। वहीं लॉरेंस बिश्नोई के जेल से interview देकर कई हैरान करने वाले खुलासे के बाद पुलिस की तरफ से सफाई भी आ गई है, तो दूसरी तरफ इस पर राजनीति भी शुरू हो चुकी है। जी हां, पंजाब BJP के प्रदेश उपाध्यक्ष अरविंद खन्ना ने लॉरेंस बिश्नोई के जेल से दिए गए interview पर ट्वीट कर राज्य के लॉ एंड ऑर्डर पर सवाल उठाए हैं। अरविंद खन्ना ने ट्वीट किया, अगर यह interview पंजाब की किसी जेल से दिया गया है तो पंजाब की आप सरकार को स्पष्ट करना चाहिए कि कैसे गैंगस्टरों की पहुंच मोबाइल फोन तक है और वे मीडिया से जुड़ने के लिए आजाद है। अरविंद खन्ना आगे लिखते हैं, पंजाब की जेलों में गैंगवार में शामिल गैंगस्टरों की एक खबर आई थी और यह राज्य में कानून व्यवस्था की स्थिति के लिए हम सभी को चिंतित करता है। वहीं इस मामले को लेकर बठिंडा जेल सुपरिटेंडेंट एनडी नेगी की प्रतिक्रिया आई है। उन्होंने दावा किया, ना तो ये interview बठिंडा जेल का है और ना ही पंजाब की किसी जेल का। हाँ, मुझे पता चला है कि चैनल पर ये interview चल रहा है और लॉरेंस बिश्नोई यही हमारे पास बठिंडा जेल में बंद है। ये interview पंजाब की किसी जेल का तो नहीं है। कई बार एजेंसी इसे लेकर जाती है तो हो सकता है कि वही कहीं से हुआ हो, लेकिन बठिंडा जेल या पंजाब की किसी जेल से ये रिकॉर्डिंग नहीं हुई है। साथ ही उन्होंने दावा किया कि ये वीडियो पुराना है और फिलहाल का नहीं है, क्योंकि हमारे यहाँ तो संभव ही नहीं है। यहाँ तो जैमर लगे हुए हैं और सुरक्षा भी हमारी काफी सख्त रहती है। goldy brar ने करवाया था मूसेवाले का मर्डर। जी हाँ, बता दें कि लॉरेंस बिश्नोई ने बताया कि sidhu moosewala का मर्डर goldy brar ने करवाया था, उसी ने सब कुछ प्लान किया था। मैं भी मूसेवाले से खफा हूं क्योंकि वो हमारे विरोध गैंग का समर्थन करता है। ये शब्द लॉरेंस बिश्नोई के हैं। इसके अलावा सलमान खान को मारने की धमकी को लेकर लॉरेंस बिश्नोई ने कहा कि सलमान खान काले हिरन को मारने के मामले में हमारे समाज के लोग से आकर माफी मांग ले, नहीं तो उसका भी ठोस जवाब दिया जाएगा। जी हाँ, अभी के लिए इतना ही। देखते रहिए N27 News.
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।